एपिसोड स्टार्ट होता है, हमें किलर अरीना का सीन दिखाया जाता है, जहां पर यह अनाउंसमेंट हो रही थी कि लुओ फेंग और लोंग यून की फाइट शुरू होने वाली है और ये अनाउंसमेंट पूरे यूनिवर्स में की जा रही होती है, जहां पर हम देखते हैं कि सभी लोग इस बैटल के स्टार्ट होने का इंतजार कर रहे थे और साथ ही साथ अपना अपना आइडिया लगा रहे होते हैं कि इन दोनों में से कौन जीतेगा। कुछ लोग तो ये भी बोल रहे थे कि लुओ फेंग में हिलियोंगशन किंगडम के नंबर वन जीनियस बनने का पोटेंशियल है। कोइजन भी एक बार में बैठा हुआ ये सब कुछ देख रहा होता है। तभी हमें दिखाया जाता है लुओ फेंग के बच्चों का सीन, जो चुपके से अपने फादर की होने वाली बैटल को देखने के लिए जा रहे थे। वो अभी भागते हुए जा रहे होते हैं कि तभी हम देखते हैं कि एक को ओगियो ने पकड़ लिया था और दूसरे को बैकारुल ने, जिस पर छोटा भाई फ्रस्ट्रेट होता हुआ कहता है, ये हमारे फादर की फाइनल बैटल है, हमें इसे देखने दो, यही तो रियल बैटल है। और साथ ही साथ वो रिक्वेस्ट भी कर रहा होता है, तो ओगियो और बैकारुल उसकी ये बात मान जाते हैं और उन्हें बैटल दिखाने के लिए ले जाने लगे थे, तो वो काफी एक्साइटेड हो जाता है। अब बैटल स्टार्ट होने से पहले यहाँ पर न्यूज़ चल रही थी, जिसमें न्यूज़ रिपोर्टर बताते हैं लुओ फेंग और लोंग यून के बीच में होने वाली फाइट का टॉपिक डिस्कशन पूरे यूनिवर्स के नेटवर्क्स में से थ्री हॉट टॉपिक बन चुका है और ये उन फाइट्स में से एक है जिसे पूरा यूनिवर्स बहुत ही बेसब्री के साथ देखना चाह रहा है। हम देखते हैं कि लुओ फेंग की फैमिली सीनियर मिंगयू लीडर होंग और वॉरियर लीशन भी ये न्यूज़ सुन रहे होते हैं, इसीलिए वॉरियर लीशन लीडर होंग से कहते हैं, लुओ फेंग और लोंग यून की इस फाइट की न्यूज़ हर तरफ फैल रही है और लोग लगातार इसी के बारे में डिस्कशन कर रहे हैं और ये तब तक ऐसे ही फैलती रहेगी जब तक ये थर्ड ब्रदर अपनी इस फाइट को फिनिश नहीं कर लेते। तभी व्यू चेंज होता है, हमें जीनियस बैटल का सीन दिखाया जाता है, जहां पर सभी लोग आपस में बात कर रहे थे कि लुओ फेंग और लोंग यून में से कौन जीतेगा। वहां हम लाइट वुका को भी देखते हैं जो चलती हुई जा रही थी। लाइट वुका को वहां पर लोंग यून खड़ा हुआ नजर आता है तो वो उसकी तरफ आगे बढ़ने लगती है। तभी अचानक से उसके मुंह के सामने किसी ने अपना माइक कर दिया था, जो कि और कोई नहीं बल्कि न्यूज रिपोर्टर्स होते हैं। तभी उस न्यूज रिपोर्टर का एक और साथी वहां पर आ जाता है और उसने भी लाइट वुका के सामने बिल्कुल उसी तरह माइक कर दिया था और वो लगातार लाइट वुका की पर्सनल स्पेस में घुस रहे थे, जिसकी वजह से लाइट वुका तो अपने हाथ ऊपर करके पीछे हटने लगी थी, मानो कि जैसे वो सरेंडर कर रही है। पर ये न्यूज रिपोर्टर तो लगातार उनसे क्वेश्चन पे क्वेश्चन किए जा रहे होते हैं। मिस वुका, आपके फाइटिंग एक्सपीरियंस के बेस्ड पर लुओ फेंग और लोंग यून में से कौन ज्यादा स्ट्रॉन्गर है? आपको क्या लगता है इन दोनों की इस फाइट में कौन जीतेगा? वुका का इंटरव्यू होता हुआ देखकर वहां पर बाकी सभी लोग भी आसपास में इकट्ठा होने लगे थे, जिसकी वजह से लाइट वुका बेचारी काफी ज्यादा घबराने लगती है और वो न्यूज रिपोर्टर्स थे कि उसकी घबराहट को सेंस ही नहीं कर पाते, वो उनसे और भी क्वेश्चन करते हैं। फाइट रिजल्ट्स के बेस पर लुओ फेंग ही जीतेगा, राइट? यहाँ लाइट वुका बेचारी तो उनकी किसी भी बात का आंसर नहीं कर पा रही थी। तभी ए एच एन उसकी सिचुएशन को समझते हुए जल्दी से आगे आकर सारा मामला संभाल लेती है और वो उन न्यूज रिपोर्टर्स को कामली और कॉन्फिडेंटली संभालते हुए कहती है, सॉरी सॉरी, कंपनी एग्जीक्यूटिव्स वुका से मिलना चाहते हैं, अभी से जाना होगा। ये कहते हुए एच एन लाइट वुका को अपने साथ खींच कर ले जाती है और वो न्यूज़ रिपोर्टर बेचारे देखते रह गए थे, उन्हें तो समझ भी नहीं आता कि अभी अभी यहाँ पर क्या हुआ। तभी उन्हें अपने सामने कुछ दूरी पर फैंटम जेलास खड़ा हुआ नजर आता है, इसलिए वो भागकर उसके पास जाकर पूछने लगते हैं, मिस्टर जेलास, आपने तो पहले लुओ फेंग के साथ फाइट की है, आपको क्या लगता है इस मैच में कौन जीतेगा? जिस पर फैंटम जेलास जैसे उनकी तरफ अपना रुख करते हुए अपने फेस से अपना आर्मर हटाता है और गुस्से में उन न्यूज रिपोर्टर्स को देखता है तो उसके डरावने फेस को देखकर उन बेचारे न्यूज रिपोर्टर्स की तो हालत खराब हो चुकी थी, वो बहुत ज्यादा डर जाते हैं। उन्हें इतना ज्यादा डरता हुआ देखकर फैंटम जेलास वहां से चला जाता है।
व्यू चेंज होता हमें दिखाया जाता है मास्टर कांगबू को, जो बोल रहे थे। बहुत सारे लोग इस कंक्लूजन पर निकले हैं कि लुओ फैंग के इस फाइट में जीतने के चांसेस ज़्यादा हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि लुओ फैंग वुका से जीत गया है तो वह लोंग जुन से भी जीत सकता है। जबकि एक्चुअली में लोंग जुन टेस्टिंग टावर में रैंक 56 से टॉप फोर में इंटर हो गया है, जिसका मतलब ये है कि उसका पोटेंशियल और पावर लुओ फैंग से कम नहीं है। तभी मास्टर जियो जियान कहते हैं, लुओ फैंग और लोंग यून के बीच की इस फाइट से ये पता चलेगा कि एंशिएंट एयर्स और रीजन के नॉमिनेशन की ओनरशिप किसे मिलेगी। और यही जीनियस बैटल की क्लोजिंग स्टेज की सबसे बड़ी मिस्ट्री है। उनके ये कहते साथ ही सीन चेंज होता है, हमें दिखाया जाता है कि सभी लोग बैटल के स्टार्ट होने का इंतजार कर रहे थे, जबकि वहां पर स्क्रीन पर लिखा आ रहा होता है वेटिंग फॉर लोंग यून, जिसे देखते हुए ए एच एन लाइट वुका से पूछती है, लोंग यून अभी तक नहीं आया है? जिस पर लाइट वुका उसकी इस बात का आंसर करती है, क्योंकि आज का दिन उसके लिए थोड़ा स्पेशल है। वहीं दूसरी तरफ हमें दिखाया जाता है कि लुओ फैंग भी लोंग यून के आने का इंतजार कर रहा था। थोड़ी देर बाद वहां पर लोंग यून भी आ जाता है, जो आते ही फैंग से कहता है, सॉरी मैं अभी अपनी फैमिली से मिलकर आ रहा हूँ, इसीलिए लेट हो गया। तो इस पर फैंग कहता है, कोई बात नहीं, हम काफ़ी लंबे समय से बाहर ट्रेनिंग कर रहे हैं, इसलिए फैमिली के साथ टाइम स्पेंड कर पाना मुश्किल होता है। थोड़ी देर बाद वो लोग तुम्हें लाइव ब्रॉडकास्ट में देख सकेंगे, यकीनन वो बहुत खुश होंगे। जिस पर लोंग यून कहता है, ये बहुत अच्छा होता अगर वो ऐसा कर पाते। जो सुनकर फैंग हैरानी के साथ उसकी तरफ देखता है। तो लोंग यून कहता है, वो सब लोग अब स्टार्स में बदल चुके हैं। ये जानकर फैंग को भी झटका सा लगता है। तभी हमें यहाँ पर लाइट वुका की आवाज़ सुनाई देती है, जो कि ए एच एन को बता रही होती है, लोंग यून लैंटिंग यूनिवर्स किंगडम में मोलन क्लैन में पैदा हुआ और उनका प्लेनेट एक बार दो स्ट्रॉन्गेस्ट वॉरियर्स की बैटल्स की वजह से इफेक्टेड हुआ था, जिस बैटल में उनका पूरा का पूरा प्लेनेट डिस्ट्रॉय हो गया। इस तबाही से उनके क्लैन का कोई भी मेंबर सर्वाइव नहीं कर सका, सिर्फ और सिर्फ लोंग यून ही इसमें सर्वाइव कर पाया, वो भी अपने ग्रैंडफादर की ओरिजिन लो पावर प्रोटेक्शन के अंडर में। उस वक्त उसने अपने ग्रैंडफादर को रोकने की बहुत कोशिश की, लेकिन उन्होंने लोंग यून को बचाने के लिए अपना सेक्रीफाइस दे दिया। लाइट वुका हमें लोंग यून की ये स्टोरी बता रही थी, तो इसी के साथ साथ हमें यहाँ पर स्क्रीन पर लोंग यून की वो पूरी स्टोरी दिखाई जा रही होती है कि कैसे कैसे लोंग यून के साथ क्या क्या हुआ। लोंग यून के बारे में ये सब जानकर ए एच एन कहती है, मुझे याद आया, एक बार मैंने मोलन क्लैन की डिस्ट्रक्शन के बारे में सुना था और ये वाकया तो कुछ ही सालों पहले का है। ओह, तो ये इसीलिए लेट आया क्योंकि ये अपने क्लैन मेंबर्स का अफसोस करने के लिए गया था। तभी लाइट वुका उसे और बताती है, वो दो स्ट्रॉन्गेस्ट पीपल्स जिनकी फाइट की वजह से इनका पूरा का पूरा क्लैन तबाह हो गया, उनकी उस बैटल में वो दोनों के दोनों ही मारे गए और लोंग यून के होम टाउन में भी कोई सर्वाइवर नहीं बचा, ना ही कोई सोचने वाला और ना ही कोई एनिमी। अपनी डायरेक्शन खोने के बाद लोंग यून ने फाइनली डिसाइड किया कि अब उसे क्या करना है। उसने डिसाइड किया कि वो कुछ ऐसा करेगा जिससे उसके क्लैन को कभी भी ना भुलाया जाए। लाइट वुका की ये बात सुनकर ए एच एन गमज़दा होते हुए कहती है, तो उसका जीनियस बैटल में पार्टिसिपेट करने का ये रीज़न है।
तभी उनके सामने स्क्रीन पर पॉपअप होता है कि दोनों पार्टिसिपेंट्स आ चुके हैं। लुओ फेंग और लोंग यून की बैटल स्टार्ट होने वाली है। व्यू चेंज होता हमें दिखाया जाता है कि लोंग यून और लुओ फेंग दोनों ही बैटल अरीना में जा रहे होते हैं, जहां पर जाते हुए रास्ते में लुओ फेंग अपने मन में सोचता है, बाकी सभी जीनियस ज्यादातर अपने क्लैन की स्ट्रेंथ को बढ़ाने के लिए जीनियस बैटल में पार्टिसिपेट करते हैं, जबकि लोंग यून ने अपने क्लैन को हमेशा के लिए याद रखने के लिए पार्टिसिपेट किया है। ये वाकई ही बहुत अलग है। इसी के साथ वो दोनों बैटल अरीना में पहुंच जाते हैं, जहां पर लोंग यून खुद को फाइट करने के लिए रेडी करते हुए लुओ फेंग से कहता है, लुओ फेंग, मेरी लाइफ स्टोरी सुनने के लिए तुम्हारा शुक्रिया। तुम भी समझ सकते हो कि ये बैटल सारे यूनिवर्सिटीज देख रहे हैं। और फिर साथ ही वो अपनी पावर्स को रिलीज करते हुए कहता है, मैं अपने मोलन क्लैन के नेम को यूं ही दफन होने नहीं दे सकता, मैं अपना बेस्ट दूंगा। जिस पर फैंग भी फाइट के लिए रेडी होते हुए कहता है, मैं भी अपना बेस्ट दूंगा। इसी के साथ लुओ फेंग अपने गोडली डिसेंडेंट आर्मामेंट के नाइन स्मॉल फ्लाइंग नाइफ्स का इस्तेमाल करते हुए लोंग यून के ऊपर हमला करना शुरू कर देता है, जिसे हम देखते हैं कि लोंग यून ने अपनी डोमेन का इस्तेमाल करते हुए बड़ी ही आसानी से रोक लिया था। फैंग के वो अटैक्स बोलन के आर्मर के साथ जाकर टच होकर ऐसे नीचे गिर जाते हैं जैसे कि मानो वो लकड़ी के हों। उनके अंदर कोई पावर बची ही नहीं थी, जो देखकर फैंग कितना ज्यादा शॉक्ड हो चुका था ये आप स्क्रीन पर देख ही सकते हैं। उसका तो मुंह भी खुले का खुला रह जाता है। अब इससे पहले कि फैंग कुछ भी कर पाता, लोंग यून ने लुओ फेंग को अपनी डोमेन में लेते हुए उसके ऊपर अटैक करना शुरू कर दिया था। और यहाँ पर लोंग यून की डोमेन का प्रेशर इतना ज्यादा था कि फैंग को यहाँ पर खुद को संभाल पाना भी मुश्किल हो रहा होता है। वो लोंग यून के अटैक को डोज करते हुए उसके ऊपर अपने गोडली डिसेंडेंट आर्मामेंट से भी हमला करता है, पर लोंग यून के ऊपर उसके गोडली डिसेंडेंट आर्मामेंट का भी कोई असर नहीं होता, वो भी एकदम पावरलेस हो गया था। तो इस चीज का फायदा उठाते हुए लोंग यून ने अपनी एक्स के साथ फैंग को जबरदस्त हिट की थी, जिसकी वजह से फैंग दूर जाकर बिल्डिंग्स के साथ टकराता है और उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि आखिर यहाँ पर क्या हो रहा है। और जब वो लोंग यून के अटैक के साथ हिट होकर बिल्डिंग्स को तोड़ता हुआ उसकी डोमेन से बाहर जा रहा था, तो जाते हुए वो सोचता है, इसका ये अर्थ ओरिजिन लॉ और डोमेन का कॉम्बिनेशन और साथ ही साथ इसकी बॉडी के ऊपर स्पेस ओरिजिन लॉ का बैरियर, तीनों एक साथ ये कैसे यूज कर पा रहा है। जब मेरा कोई भी अटैक इसकी बॉडी के साथ जाकर टच होता है तो ऐसा लगता है कि उसकी पावर ऑलरेडी बहुत ज्यादा वीक हो चुकी होती है। फैंग अभी खुद को संभालते हुए अपने मन में ये सोच रहा होता है कि तभी लोंग यून अपनी डोमेन से बाहर आते हुए फैंग के ऊपर अपनी एक्स से अटैक करना शुरू कर देता है। अब इससे पहले कि उसका अटैक लुओ फेंग को हिट हो पाता, तभी लुओ फेंग अपने काफी सारे क्लोन्स बनाते हुए फटाफट उसके चारों तरफ फैल जाता है और फिर उसने अपने सभी क्लोन्स से चारों तरफ से लोंग यून के ऊपर हमला करना शुरू कर दिया था, जिसे लोंग यून अपनी एक्स के साथ बड़ी आसानी से संभाल रहा होता है। तो इस मौके का फायदा उठाते हुए लुओ फेंग अपनी काफी सारी इल्यूजन स्वॉर्ड फॉर्म्स से लोंग यून के ऊपर अटैक करके उसे इंजर्ड करने की कोशिश करता है, पर लोंग यून का आर्मर इतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग था कि फैंग के इल्यूजन स्वॉर्ड फॉर्म्स अटैक भी उसके आर्मर को नहीं भेद पाते। और यहाँ पर हम देखते हैं कि लोंग यून ने लुओ फेंग के सीनियर की तरह ही लुओ फेंग के सभी के सभी क्लोन्स को एक झटके में ही खत्म कर दिया था, पर फैंग फिर भी हार नहीं मानता। वो दोबारा से अपने क्लोन्स बनाते हुए लोंग यून के ऊपर हर तरफ से अटैक करता रहता है। यहाँ पर ना तो लुओ फेंग के अटैक्स का लोंग यून के ऊपर कोई असर हो रहा था और ना ही वो किसी काम के थे। लोंग यून लगातार लुओ फेंग के ऊपर भारी पड़ता जा रहा था। फैंग यहाँ पर अपनी कोई भी टेक्निक यूज कर ले, लोंग यून के ऊपर उसका कोई भी इफेक्ट नहीं होता।
इसीलिए अब फैंग उसके साथ फाइट करते हुए अपने मन में कहता है, अगर मैं ऐसे ही फाइट करता रहा तो इससे जीत पाना इम्पॉसिबल है। मुझे अपने सारे ट्रंप कार्ड्स अनलीश करने होंगे, तभी मैं इसके अगेंस्ट कम्पीट कर सकूंगा। ये कहते हुए हम देखते हैं कि लुओ फैंग अपने क्लोन्स बनाकर उनसे लुओ फैंग के साथ फाइट करवाता है और खुद पीछे आकर अपनी स्काई पियर्सिंग फॉर्म को बहुत ज्यादा पावर के साथ लोंग यून के ऊपर थ्रो कर देता है, जिसकी पावर और स्पीड इतनी ज्यादा थी कि वो अपने आसपास की दूर दूर की बिल्डिंग्स को भी डिस्ट्रॉय करती जा रही थी। लोंग यून फैंग के इस अटैक को अपनी तरफ आता हुआ देखकर रेडी हो जाता है और अपनी एक्स के साथ ही उसने फैंग के इस अटैक को रोक लिया था। पर इसकी टक्कर इतनी ज्यादा जबरदस्त होती है कि वहां पर बहुत बड़ा ब्लास्ट हो गया था और इस ब्लास्ट को दूर से भी देखा जा सकता है। इस इम्पैक्ट की वजह से लोंग यून भी डगमगा जाता है और उसे खुद को संभालने के लिए पीछे हटना पड़ गया था। लीडर होंग, वॉरियर लीशन, बोबाता और मिस्टर वू भी इस फाइट को देख रहे थे, जो देखते हुए वॉरियर लीशन कहते हैं, लॉन्ग रेंज अटैक्स की वजह से थर्ड ब्रदर की एनर्जी कंटिन्यूसली ड्रेन्ड हो रही है, जबकि उनका ओपोनेंट उनके हमलों के सामने कई बार कामयाबी से मुकाबला कर रहा है, वो भी बिना कोई डैमेज खाए। ऐसा लगता है कि इस फाइट को खत्म होने में काफी टाइम लगने वाला है। तभी लीडर होंग भी कहते हैं, पर मुझे अभी भी ऐसा लग रहा है कि ओपोनेंट अपनी डोमेन को फुल पावर पर इस्तेमाल नहीं कर रहा। वहीं दूसरी तरफ बैटलफील्ड में हम देखते हैं कि लुओ फैंग लोंग यून से बचने के लिए अपने क्लोन्स से उसके साथ फाइट करवाता है और खुद पीछे से अपनी इल्यूजन स्वॉर्ड फॉर्म्स के साथ लोंग यून के ऊपर अटैक करने की कोशिश करता है और उसे चकमा देने की भी कोशिश कर रहा था, जिसमें वो कामयाब भी रहता है। लोंग यून यहाँ पर लुओ फैंग की सामने से आने वाली इल्यूजन स्वॉर्ड फॉर्म्स को रोकने में लगा हुआ था, जबकि तभी उसके पीछे से भी फैंग की इल्यूजन स्वॉर्ड फॉर्म्स उस पर अटैक करने के लिए आ गई थी, जिसके बारे में उसे रियलाइज तो हो जाता है, पर तब तक बहुत देर हो चुकी थी और फैंग के ये पावरफुल अटैक उसे डायरेक्ट हिट होते हैं, जिसकी वजह से वहां पर जोरदार ब्लास्ट हो गया था और फैंग नीचे खड़ा ये देख रहा होता है। तब भी हम देखते हैं कि लोंग यून के इससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता, वो तेजी के साथ नीचे आते हुए दोबारा से फैंग के ऊपर अटैक करना शुरू कर दिया था। और अब लोंग यून जमीन पर आते हुए अपनी डोमेन को रिलीज करते हुए कहता है, उस दिन जब मैंने अपना सब कुछ खो दिया तब मेरे पास मेरे ग्रैंडफादर की दी हुई पावर ओरिजिन लॉ नहीं अब तक मेरा साथ दिया है। और फिर वो अपने वेपन को स्ट्रोंगली होल्ड करते हुए कहता है, ग्रैंडफादर प्लीज मेरी हिफाजत करें विक्ट्री हासिल करने के लिए। ये कहते हुए वो अपने वेपन को ऊपर उठाकर अपनी डोमेन की सारी की सारी पावर्स को रिलीज कर देता है, जिसमें उसकी पावर ऑफ ओरिजिन लॉ भी शामिल होती है। और लोंग यून की ये पावर इतनी ज्यादा थी कि वो हर तरफ तबाही मचा के रख देती है। लोंग यून की डोमेन को इतना ज्यादा बड़ा होता हुआ देखकर फैंग कहता है, लोंग यून की अपनी डोमेन को कंट्रोल करने की एबिलिटी स्ट्रॉन्गर होती जा रही है। लोंग यून की इतनी बड़ी डोमेन की वजह से हम देखते हैं कि लुओ फैंग भी उसकी डोमेन में ट्रैप्ड हो चुका होता है और अब यहाँ पर उसके लिए अपने स्पिरिचुअल अटैक्स को कंट्रोल कर पाना भी बहुत ज्यादा मुश्किल हो चुका था। जबकि लोंग यून यहाँ पर अपनी डोमेन और पावर ओरिजिन लॉ को रिलीज करते साथ साथ अपने स्पेस ओरिजिन लॉ को भी अपने चारों तरफ रिलीज कर लेता है, जिसकी वजह से वहां पर और भी ज्यादा डिस्ट्रक्शन होने लगी थी और लुओ फैंग के लिए हवा में खड़े हो पाना बेहद ही मुश्किल हो जाता है और वो खुद को संभाल नहीं पाता और लोंग यून की तरफ खींचा चला जा रहा था।
जो बेसिकली लोंगयुन खुद ही कर रहा था। वो अपनी डोमेन के अंदर होते हुए अपनी पावर्स का इस्तेमाल करते हुए लुओ फैंग को अपनी तरफ खींच रहा होता है, जिस पर लुओ फैंग खुद को संभालते हुए अपनी क्लाउड ड्रॉपिंग वाइंस का इस्तेमाल करते हुए खुद को उससे दूर रखने की कोशिश कर रहा था। तो लोंगयुन इस पर अपनी पावर्स को और भी ज्यादा बढ़ा देता है और लुओ फैंग को कभी इधर कभी उधर और कभी आसमान में उठा रहा था, पर वो फिर भी फैंग को नहीं खींच पाता। तो ये देखकर वो अपनी पावर्स का इस्तेमाल करते हुए फैंग के आसपास मौजूद बिल्डिंग्स को हवा में उठाते हुए उन्हें पलट देता है, जिसकी वजह से अब फैंग उन्हीं बिल्डिंग्स के नीचे दबने वाला था। ये देखते हुए फैंग अपनी स्पिरिचुअल पावर को इस्तेमाल करते हुए खुद को संभाल रहा होता है। उसे ऐसा करता हुआ देखकर लोंगयुन लुओ फैंग के आसपास अपने स्पेस और टाइम से एक बैरियर बना देता है और फिर तेजी के साथ अपनी एक्स को लेकर उस पर अटैक करने के लिए आगे बढ़ गया था। इससे पहले कि लोंगयुन का ये अटैक लुओ फैंग के साथ हिट हो पाता, हम देखते हैं कि लुओ फैंग ने अपनी हेवनली फॉरबिडन शटल शील्ड की डिफेंस का इस्तेमाल करते हुए खुद को प्रोटेक्ट कर लिया था। पर लोंगयुन की एक्स की पावर इतनी ज्यादा होती है कि वो फैंग की हेवनली फॉरबिडन शटल शील्ड की डिफेंस को तोड़ देती है। उसके टूटते साथ ही पीछे से हम देखते हैं कि लुओ फैंग भी अपने गॉडली डिसेंडेंट आर्मामेंट के साथ उस पर हमला करने के लिए रेडी था। और फिर जैसे इन दोनों के ये अटैक्स एक दूसरे के साथ टकराते हैं तो वहां पर बहुत ज्यादा इंपैक्ट क्रिएट होता है, जिसकी पावर से उनके आसपास की बिल्डिंग्स डिस्ट्रॉय हो रही थी। और अब इन दोनों के ये अटैक्स एक दूसरे के साथ टकरा रहे थे, कोई भी पीछे हटने के लिए तैयार नहीं था। ये दोनों एक दूसरे को पीछे धकेल रहे होते हैं। तो देखेंगे नेक्स्ट एपिसोड में कि क्या लोंगयुन लुओ फैंग को हरा पाएगा।